इस तजुर्बे में हम एक शय बनाएंगे जो बिल्कुल बर्फ़ की तरह नज़र आएगी, लेकिन ठंडी नहीं होगी। इसके लिए हमें एक लीटर सिरका, आम vinegar को एक बर्तन में डाल दें। एक लीटर vinegar में चार चम्मच खाने का सोडा मिलाएं। एक आवाज़ आएगी और थोड़ी देर तक इसे अच्छी तरह हिलाएं। फिर इसे गैस पर रख दें और इसे पकने दें। इसे तब तक उबालें जब तक इसका नब्बे फ़ीसदी पानी भाप बनकर उड़ ना जाए। सिर्फ दस फ़ीसदी पानी ही बचेगा और जो दस फ़ीसदी पानी बचेगा इसे आप एक शफ़्फ़ाफ़ कांच के ग्लास में डाल दें और इसे एक कागज़ से ढक कर तकरीबन पाँच दस घंटे बग़ैर हिलाए रख दें। फिर इस पर थोड़ा सा सोडा डालें और क्रिस्टल बनना शुरू हो जाएगा और ये बड़ा ही दिलचस्प नज़ारा होता है। पूरा ग्लास क्रिस्टल से भर जाएगा, जैसे कि वो बर्फ़ से भरा हो। आप एक चम्मच से इस बर्फ़नुमा को निकाल सकते हैं। ये थोड़ा सा गर्म होगा क्योंकि ये exothermic रिएक्शन है। ये देखने में बर्फ़ जैसा होगा, लेकिन थोड़ा सा गर्म होगा। इस तजुर्बे को आप आसानी से कर सकते हैं।